एक घना जंगल था। उस जंगल में एक शेर रहता था। शेर बहुत ही खूंखार और ताकतवर था। जंगल के सभी जानवर उससे थरथर कांपते थे। उसी जंगल में एक लोमड़ी रहती थी। लोमड़ी बहुत चालाक थी। एक बार लोमड़ी जंगल में अपना शिकार तलाश रही थी कि अचानक ही शेर उसके सामने आ गया और उसने लोमड़ी पर हमला कर उसे दबोच लिया। लोमड़ी ने जैसे तैसे अपने आप को संभाला और शेर से बोली, शेर भाई, मुझे इस जंगल में भगवान ने भेजा है और अगर तुमने मुझे मारा तो वो तुम्हें इसकी सजा भी देंगे। लोमड़ी की बात सुनकर शेर कुछ असमंजस में पड़ गया और लोमड़ी से ब ओला, मैं तुम्हारी बातों पर कैसे विश्वास कर लूं और भला तुम्हें भगवान ने यहाँ क्यों भेजा है? लोमड़ी बोली, यह जंगल बहुत बड़ा है और इस जंगल में आपका राज है। आप इस जंगल का संचालन अच्छी तरह से कर सके, इस कारण आपकी सहायता के लिए भगवान ने मुझे भेजा है। शेर बोला, हो सकता है तुम अपनी जान बचाने के लिए झूठ बोल रही हो, इस बात का क्या प्रमाण है कि तुम्हें भगवान ने ही भेजा है? लोमड़ी बोली, मैं एक लोमड़ी हूँ और जंगल के अधिकांश जानवर लोमड़ी से नहीं डरते, किंतु मुझे देखकर जंगल का बड़े से बड़ा जानवर भी भाग जाता है। अगर आपको यकीन ना हो तो आप मेरे पीछे पीछे आइए और खुद ही देख लीजिए। शेर लोमड़ी की बातों पर यकीन कर उसके पीछे पीछे चलने लगा और जैसे ही कोई जानवर मिलता वो लोमड़ी को देखकर भाग जाता। अब शेर को यकीन हो गया कि इस लोमड़ी को भगवान ने ही भेजा है। असल में हुआ यह कि लोमड़ी के पीछे शेर था। जंगल के जानवर शेर को देखकर भाग रहे थे, जबकि शेर समझ रहा था कि जानवर लोमड़ी को देखकर भाग रहे हैं। अब शेर भी लोमड़ी को सम्मान देने लगा और उसे अपना प्रमुख सलाहकार बना लिया। लोमड़ी को अब भोजन के लिए भटकना भी नहीं पड़ता था, क्योंकि शेर लोमड़ी को भगवान द्वारा भेजा गया प्राणी समझकर जो शिकार करता था उसी में से कुछ हिस्सा भी दे देता था। इस प्रकार लोमड़ी अपनी चालाकी से न सिर्फ अपनी जान बचाई अपितु शेर की सलाहकार बनकर आनंद पूर्वक जीवन यापन करने लगी। शिक्षा। अलग लोमड़ी और शेर की कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि बुद्धि का प्रयोग कर बड़ी से बड़ी मुसीबत से बचकर उससे भी लाभ प्राप्त किया जा सकता है।